हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो अभी मैं नहा वाली हूँ और नहा सिर धुल के आज नहाई हूँ। आज है फ्राइडे, तो मैंने सिर धुल लिया और ये देखिए बेटी स्कूल से आ गई है। दोपहर का टाइम है, मुझे काम करते हुए दोपहर हो गए और बैग वैग पैक कर रही थी, थोड़ा सा सामान वामान बैग में डाल रही थी ना, उसमें और ज़्यादा टाइम लग गया। तो सारा काम करके आज मैं नहाई हूँ और बेटी स्कूल से आ गई है तो उसी से बात कर रही हूँ। वो अपने स्कूल की कुछ बातें बता रही है तो वही उसी की बातें सुन रही हूँ। और मुझे कल जाना है अपने ससुराल, एक फंक्शन है उसी में जाना है। तो मैं सोच रही हूँ कि चलो बहुत साल हो गए मुझे ब्लीच किए हुए, बहुत साल तो मैं बोलूँ तो तीन साढ़े तीन साल हो गए फ्रेंड, क्योंकि मैं अपने भाई के शादी में ब्लीच की थी। तो अभी कर रही हूँ, बहुत दिनों के बाद लाई हूँ तो मैं भूल गई कि कैसे करना है। तो वही मैं पेपर दिया रहता है ना, तो वही पढ़ रही हूँ। और बेटी को मैं बोली कि जाओ ड्रेस चेंज कर लो, दो मुझे करने दो, तो वो भी अपना देख रही है, उसको भी शौक़ लग रहा है। तो वही मैं, मेरा कहने का मतलब यह है कि फ्रेंड देखिए औरतों को होता है ना कि अच्छा दिखने के लिए कितना सारा उपाय जतन करने पड़ते हैं, फेशियल करवाओ, ताम झाम कितना सब कुछ होता है। सब औरतों के लिए ही बना है सब, आदमी लोग का तो कोई ये सबसे कोई लेना देना ही नहीं है, उन लोग का भी अच्छा रहता है। कहीं जाना हो तो वो कितनी सारी तैयारी करनी पड़ती है हम औरतों को, कितना साड़ी रखना, कपड़े उसके साथ का मैचिंग चूड़ी रखना, बिंदी वगैरह, मतलब सब कुछ हमें ही तैयारी करना है अपने लिए। आ, कितने सारे सामान रखने होते हैं सब कुछ। और सुंदर दिखने के लिए मेकअप का पूरा सामान रखो, मेकअप करो और फेशियल वेशियल करवाते हैं कहीं जाना होता है तो। मैं फेशियल तो नहीं करवाती हूँ, मैं अपने शादी के टाइम का फेशियल करवाई हूँ। तो वही मैं कर रही हूँ ब्लीच, तो उसमें मसाज का क्रीम दिया है ना, तो वही मैं मसाज कर रही हूँ। और बेटे से बात भी कर रही हूँ कि चलो तुम सो मेरे साथ, ये स्कूल से आ चुका है और नहा लिया है, तो मैंने इसको बोला कि चलो सो जाओ। और मैं वही अपना ब्लीच कर रही हूँ। ब्लीच के पहले ही ना उसमें फेशियल और फेशियल करने का बोल रही हूँ, मसाज करने का एक क्रीम दिया है, तो उसी से मैं मसाज कर रही हूँ। और मैं स्ट्रेटनर निकाली हूँ क्योंकि मुझे अपना बाल स्ट्रेट करना है, अभी अच्छे से सूखे नहीं हैं, थोड़े से गिले गिले वाले हैं, तो अभी मैं सूख जाएगा एकदम अच्छे से ना, तब मैं मसाज करूँगी। और अभी देखिए मैंने मसाज कर लिया, तो अभी मैं ब्लीच का निकाल के जो क्रीम होता है और एक्टिवेटर क्या बोलते हैं उसको, जो पाउडर जैसे होता है उसको मिला के अच्छे से ब्लीच कर लूँगी। क्योंकि मुझे ना हमेशा से शुरू से ये वी एल सी सी का ही ब्लीच पसंद है। मैं हमेशा कभी भी करती हूँ, साल दो साल तीन साल में ना, तो वी एल सी सी का ही करती हूँ। जल्दी तो नहीं करती हूँ, लेकिन कभी कर भी लेती हूँ तो यही वाला करती हूँ। और मैं जब कोलकाता में थी, मतलब चार साल हो गए, हाँ चार साल हो गए मेरे भाई को शादी हुए, तभी मैं की थी, उस उसी टाइम का की हूँ, तो अभी मैं कर रही हूँ। मैंने सोचा चलो बहुत दिन हो भी गए हैं तो कर लेती हूँ।
और और इसका रिज़ल्ट भी अच्छा आता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है वी एल सी सी का। बाकी अपनी पसंद है, देखिए जिसको जो पसंद है वो करता है। तो ये मैं अपना पूरा लगा लूँगी चेहरे पे और पंद्रह मिनट के बाद धो लूँगी। बहुत आसान भी है इसको करना, कोई बहुत ज़्यादा तामझाम भी नहीं है। इसमें एक मसाज क्रीम मिलता है, उसको कर लिया, फिर उसके बाद ब्लीच लगा लिया। ब्लीच लगाने के बाद इसमें ना दिया है एक फेस पैक, उसको अभी मैं लगाऊंगी। पंद्रह मिनट के बाद मुंह धो लूँगी ना तो इसे लगा लूँगी। फिर उसके बाद पाँच छः घंटे तक साबुन और फेस वॉश का यूज नहीं करना होता है, इस पर लिखा है तो मैं भी उसी तरीके से करती हूँ जैसे जैसे लिखा है। तो कर रही हूँ फेशियल, क्योंकि कल हमें निकलना है। अरे ब्लीच कर रही हूँ, कल हमें सुबह में ही निकलना है। तो मैं सोच रही थी बहुत दिनों से करूँ या ना करूँ, करूँ कि नहीं करूँ, सोचते सोचते ही इतना टाइम निकल गया। तो कल बचा है तो मैं सोची कि चलो कर ही लेती हूँ, जब इतना मन कर रहा है तो कभी कभी कर लेना चाहिए, जो मन करे वो मन के हिसाब से भी कर लेना चाहिए, है कि नहीं। तो वही मैं लगा के पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी। हो गया मेरे फूस पे, पूरे फेस पे लग चुका है। तो तो अभी ना मैं फेस पे लगा ली हूँ ब्लीच, तो मैं सोच रही हूँ पंद्रह मिनट तक जब तक लगा के रखूँगी तब तक चलो नेल पेंट ही लगा लेती हूँ, क्योंकि इसको छुड़ा रही हूँ रिमूवर से, पूरा क्लीन करके फिर नेल पेंट लगाऊँगी, क्योंकि कल सुबह जाना है ना तो जल्दी जल्दी में इतना याद ही नहीं रहेगा कि मैं लगाऊँ नेल पेंट। तो अभी याद है तो लगा भी लेती हूँ। ज़रूरी नहीं होता है कि मैं नेल पेंट लगाऊँ ही, लेकिन अभी ना मेरा मन कर रहा था क्योंकि मैं नया लेके आई हूँ, बहुत दिनों के बाद मैं नेल पेंट लगाती हूँ, तो अभी नया लेके आई हूँ तो शौक़ भी लग रहा है लगाने का। देखना चाह रही थी कि कौन सा कलर है, आ, खोल के तो मैं नहीं देखी वहाँ पे, वैसे देखी कि रेड कलर ही ली हूँ, वो टमाटर वाला रेड होता है ना वो वाला कलर ली हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है रेड कलर। तो वही मैं अभी इसको क्लीन करके नेल पेंट लगाऊंगी रिमूवर से। तो अभी देखिए बाबू मेरा सो चुका है और बेटी ना ड्रेस व्रेस चेंज कर ली है, उसको मैं खाना दे दी हूँ, तो अपना दूसरे वाले कमरे में खाना खा रही है। और इधर देखिए बेड पे एक छोटा बैग दिख रहा है ना, इसमें बच्चे लोगों का कपड़ा है और बड़े वाले बैग में ना मेरा और मेरे हस्बैंड का है और थोड़ा बहुत बच्चे लोगों का भी है उसमें बड़े वाले में, लेकिन ज़्यादातर तो मेरा ही रहता है बड़े वाले में, फिर उसके बाद हस्बैंड का रहता है। तो बैग पैक हो चुका है, अभी मुझे रखना है चूड़ी, साड़ी पर का जो मुझे साड़ी पहनना है ना उस पर का भी मैंने चूड़ी ही नहीं रखा है। और मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि देखिए कितना प्यारा सा कलर मैं लेके आई हूँ नेल पेंट।
लूँगी और मेरा ब्लीच हो चुका है तो मैं मुंह धुल के आ गई हूँ। तो मैं आप लोगों को दिखा भी रही हूँ कि देखिए कैसा असर हुआ है। अच्छा रहता है, बहुत ज़्यादा बाल को वाइट नहीं करता है, एक नेचुरल सा कलर आता है, बहुत ज़्यादा वाइट नहीं करता है। मैं ये तो बोलूँगी क्योंकि ये नेचुरल ही है, देखा जाए तो आयुर्वेदिक है तो बहुत ज़्यादा एकदम से असर नहीं करता है इस इस ब्लीच से। बस ऐसे ही आपको हल्का सा दिखेगा कि हाँ चेहरे पे ग्लो एक हल्का सा दिखेगा आपको। और बेटी ना खाना वाना खा ली है तो कुछ बातें कर रही है मेरे पास खड़े होके, मैं उसी की बातें सुन रही हूँ। और मैं बोल रही है कि मम्मा आप बहुत डरावनी लग रही हो, भूतनी जैसे बन गई हो, क्यों ऐसे कर रही हो। मैं बोली कुछ कुछ बोल रही थी ना तो मैंने उसको वही बोला कि भाग जाने तभी पिटाई करती हूँ। तो वही है। तो मैं लगा रही हूँ अभी फेस पैक। फेस पैक लगा के इसको पाँच मिनट तक छोड़ना है, फिर मुंह धो लूँगी। इसके बाद देखिए मैं बोली हूँ कि इसको कि भाग नहीं तो अभी पिटाई करती हूँ। तो अभी ये सब सामान ना मैं मुंह धो ली हूँ, उसके बाद मॉइस्चराइज़र क्रीम थोड़ा सा लगा ली, बस इतना ही। और इसको मैं कुछ घंटे तक साबुन वाबुन नहीं लगाऊंगी, वैसे भी मैं साबुन फेस वॉश जल्दी लगाती नहीं हूँ ठंडी में, बस नहाते समय ही फेस वॉश का यूज करती हूँ। फिर उसके बाद दिन भर मेरा चेहरा ऐसे ही रहता है, मैं नहीं लगाती हूँ, मुझे बहुत आलस आता है मुँह धुलना। फिर उस अभी ना ये सब प्लास्टिक वाले जो डब्बे हैं सारा मैं हटा के ड्रेसिंग में रख रही हूँ, क्योंकि मेरे घर में ना चूहा बहुत ज़्यादा है, बहुत तंग करते हैं, कुछ ना कुछ नुकसान कर देते हैं। जब हम जाते हैं कहीं गाँव, नहीं भी जाते हैं, सो जाते हैं रात में ना, तो खूब उधम मचाते हैं सब, कुछ कुछ खाते पीते रहते हैं और खूब कूदते रहते हैं बेड पर भी, और ड्रेसिंग का कुछ कुछ सामान गिरा देते हैं। इसलिए मैं डर के मारे ना सारा हटा रही हूँ कि जो प्लास्टिक का उसको हटा दूँ, क्योंकि वो काट देंगे ना तो सारा बर्बाद हो जाएगा। और मैं थोड़ा सा बॉडी लोशन रख ली हूँ, घर के लिए जा रहे हैं तो वहाँ लगाने के काम आएगा, तो भरा हुआ बॉटल नहीं ले रही हूँ कि क्या झूठा भारी बैग करना। जो इसमें थोड़े से थे ना उसी में थोड़ा सा और डाल ली हूँ, बस हो गया, उतना ही बहुत है, दो दिन के लिए बस जा रहे हैं। और इधर मैं बना रही हूँ चाय, शाम का टाइम हो गया है। और इधर मैं लहसुन छीली थी ना तो वही डब्बे में भर के रख दूँगी, क्योंकि मैं सोची कि चलो लहसुन ही छील लेती हूँ, आज कम काम है तो क्यों आने के बाद ना बहुत सारा काम हो जाएगा। तो लहसुन छील के रख दी हूँ, फ्री थी दोपहर में तो मैंने छील के रख दिया कि ये भी काम करके निपटा ही लूँ। और आने के बाद मुझे आटा पिसवाना है, चावल साफ़ करना है, बहुत सारा काम बाकी है मेरा। मैं सोची कि चलो आने के बाद ही करूँगी। तो जब तक चाय बन रहा है तब तक मैं सोची कि चलो बर्तन समेट के रख लेती हूँ स्टैंड पे, सारा स्टैंड पे लगा देती हूँ। और देखिए बेसिंग में कितना बर्तन पड़ा हुआ है। तो चलिए फिर फ्रेंड मैं मिलूँगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।
Bye bye.